तो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी लोग कैसे हो? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी तैयारी अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित है। पूरे किताब से आपके लिए सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पर लेकर आ गए हैं और आपको एकदम बेहतरीन तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे और बताने का प्रयास करेंगे। और जितने भी मेरे प्यारे बच्चे हैं ना, सभी लोग वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कमेंट्स का भी जरूर कर दें। साथ ही साथ आप सभी लोग बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, ठीक है ना। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, फिजिक्स, फिजिक्स का मैंने आपको ध्यान दीजिएगा, फिजिक्स का मैंने आपको देखिए पूरा चैप्टर आपको एक बार पढ़ा चुका हूं मैं, पूरा का पूरा चैप्टर मैंने आपको पढ़ा चुका हूं। तो आप लोग वीडियो की प्लेलिस्ट में ज़रूर जाकर देखिए फिजिक्स का सर ने कितना पढ़ाया हुआ है। तो आप वहां पर जाकर देखेंगे तो पाएंगे कि सर ने तो पूरा पढ़ा दिया है। अभी आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, रिवीजन करना है, ठीक। तो आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है अपने आप को तैयार करने के लिए, अपने आप को साबित करने के लिए, अपने आप को यहाँ पर टॉप करने के लिए, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्नों को। और ध्यान दीजिएगा, इसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी। पीडीएफ कहाँ मिलेगी? SKM study का जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है ना, वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक। चलिए ध्यान दीजिएगा, सौ नंबर पक्का आपके लिए यहाँ पर होने वाला है, क्योंकि पूरे किताब से हम लोग यहाँ पर प्रश्न लेने वाले हैं, ठीक। पूरे किताब से प्रश्न लेने वाले हैं, ठीक। चलिए ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न आपके लिए क्या है। और सभी लोग इत्मीनान से थोड़ा प्यार से मेरे साथ जुड़े रहेंगे और जो भी चीज़ आपको दिक्कत लगे ना, वो कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा, सर मुझे यहाँ पर दिक्कत लगी, ठीक। कूलाम का वैद्युत बल संबंधी नियम लिखिए। क्या है? कूलाम का वैद्युत बल संबंधी नियम लिखिए, अथवा दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाले आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल के लिए कूलाम का सूत्र लिखिए। तो देखिए, कूलाम का नियम मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है। तो कूलाम का नियम क्या होता है, चलिए उसके बारे में थोड़ा चर्चा करते हैं और आपको अच्छी तरीके से बताने का प्रयास करते हैं, ठीक है ना। तो कूलाम का नियम क्या होता है, कूलाम का नियम अच्छी तरीके से समझेंगे। तो देखिए, एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था कूलाम, ठीक। तो उन्होंने एक नियम दिया, ध्यान दीजिएगा कब नियम दिया उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है ना। तो कूलाम का नियम देखिए क्या होता है। सत्रह सौ पचासी ईस्वी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक क्या करा है, सत्रह सौ पचासी ईस्वी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक कूलाम ने दो आवेशों के बीच, अगर मैं बात करता हूं कभी दो आवेशों के बीच, कहने का मतलब एक प्लस आवेश लीजिए और एक माइनस आवेश लीजिए, ठीक, ये बात हो रही है। तो कह रहे हैं कि सत्रह सौ पचासी ईस्वी में, ये बात है सत्रह सौ पचासी ईस्वी की, तो सत्रह सौ पचासी ईस्वी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक कूलाम ने दो आवेशों के बीच कार्य करने वाले बल के संबंध में, दो आवेशों के बीच, हमने कहा ना, इन दो आवेशों के बीच जो बल लग रहा है, मान लीजिए ये बल लग रहा है एफ, ठीक, बल के संबंध में एक नियम दिया जिसे कूलाम का नियम कहते हैं। इन्होंने एक नियम दिया जिसे कूलाम का नियम कहते हैं। इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार उन्होंने बताया क्या, देखिए क्या बताया, दो स्थिर आवेशों के मध्य, ठीक, क्या नियम बताया, दो स्थिर बिंदु आवेशों के मध्य, मान लीजिए दो हमारे पास, देखिए यहाँ पर हमने आपको बताया दो हमारे पास बिंदु आवेश हैं, ठीक, इनके मध्य लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल दोनों आवेशों की मात्राओं के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती क्या कर रहा है, ये जो प्लस वन और क्यू वन है, जो इनका गुणनफल है, ठीक, क्यू वन इसको मान लीजिए क्यू टू, इसको मान लीजिए क्यू वन, इसको मान लीजिए क्यू टू, तो इसका जो गुणनफल है उसकी अनुक्रमानुपाती यानी कि क्या होगा, इसकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एफ के होगा। जो बल है इन आवेशों के गुणनफल के बराबर, और क्या कह रहा है, कह रहा है और उनके बीच की दूरी, मान लीजिए इनके बीच की दूरी क्या है, आर है, तो आर के व्युत्क्रमानुपाती होगा F is inversely proportional to one upon R, ठीक होता है। तो ये बात आपको समझ में आई, समझ में आ गई होगी कि इसमें क्या कह रहा है, ठीक है ना। तो चलिए इसको हम प्रूव करते हैं अच्छी तरीके से और आपको एकदम बेहतरीन तरीके से बताने का प्रयास करते हैं। तो इस बल की दिशा दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होती है। जो इस बल की दिशा होती है ना, दोनों आवेशों के मिलाने वाली रेखा के अनुदिश होती है, ठीक। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, इसमें कह रहा है अब होती है, ध्यान दीजिएगा। तो यदि हम का मान ले, यदि लिखेंगे हम, यदि यदि दो बिंदु आवेशों, क्या दो बिंदु आवेशों, आप लिखिएगा थोड़ा अच्छी तरीके से तो अच्छी तरीके से आपको समझ में आएगा। हम लिखेंगे यदि दो बिंदु आवेश हो, देखिए आपके लिए ये अगर पांच नंबर में पूछता है तो अच्छी तरीके से लिखना आपको आना चाहिए, नहीं तो आप फार्मूला लिखकर चले जाएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा, तो आवेश, दो बिंदु आवेश Q1 व Q2, क्या Q1 व Q2 एक दूसरे से क्या कर रहा है, एक दूसरे से, एक दूसरे से आर दूरी पर, कितनी दूरी पर, आर दूरी पर स्थित हो, क्या हो, आर दूरी पर क्या हो, स्थित हो, ठीक। तो कूलाम, क्या कूलाम के नियम से, ठीक है ना, कूलाम के नियम से क्या कह रहा है, कूलाम के नियम से कूलाम के नियम से लगने वाला, उनके बीच लगने वाला, बीच लगने वाला जो बल है, ठीक। अब देखिए उन्होंने कहा हमारे पास दो बिंदु आवेश हैं, उन्होंने कहा हमारे पास दो बिंदु आवेश हैं, एक Q1 है, ठीक, और एक क्या है, Q2 है, ठीक। अब क्या कह रहा है, जो इनके बीच जो बल लग रहा है, मान लीजिए इनके बीच जो बल लग रहा है, मान लीजिए F बल लग रहा है, ठीक, ये एक F बल से एक दूसरे को अपनी ओर आकर्षित किए हुए हैं, ठीक, और कह रहे हैं कि इनके बीच की दूरी अगर R है, ठीक, तो अब इनके बीच जो बल लग रहा है वह बल कितना होगा उसकी यहाँ पर चर्चा कर रहा है। तो पहला नियम इन्होंने बताया कि जो बल है उनके आवेशों के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती, यानी F जो बल है is directly proportional to, is directly proportional to Q one into Q two, ठीक। तथा यहाँ पर, यहाँ पर एक और चीज और निकाल, इसको मान लीजिए समीकरण नंबर एक मान लेते हैं, ठीक। तो और क्या करा, जो बल है किसके इन्वर्सली होगा, वन अपान आर स्क्वायर के, ठीक, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर दो, ठीक। तो कूलाम ने यही कहा कि जो इनके बीच जो आवेश है ना, आवेशों का जो गुणनफल है वह बल के अनुक्रमानुपाती होगा और जो इनके बीच की दूरी है ना उसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा, ठीक। अब हम क्या लिखेंगे, समीकरण एक और दो से, क्या लिखेंगे, एक और दो से, ठीक है ना। तो यहां से इससे क्या हो जाएगा, इससे हो जाएगा F is directly proportional to क्या हो जाएगा, Q one Q two upon R square, ठीक है ना। तो ये आपका हो जाएगा, ठीक। अगर हम इस अनुक्रमानुपाती को हटाएंगे तो क्या आने वाला है, F बराबर क्या आ जाएगा, K into Q one Q two upon R square, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो यहाँ पर जहां, जहां क्या हो जाएगा, जहां के अनुक्रमानुपाती, क्या अनुक्रमानुपाती क्या है, के क्या है, अना अनुक्रमानुपाती नियतांक है, क्या है, नियतांक है। मतलब कि जब अनुक्रमानुपाती को हटाएंगे तो के आएगा, इसका मान क्या होता है, तो प्रयोगों द्वारा, प्रयोगों द्वारा प्रयोगों द्वारा के बराबर क्या होता है, 9.0 इंटू टेन की पावर 9 न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम स्क्वायर, ठीक है ना, ये होता है। अब देखिए इसका मान हम क्या करेंगे इस समीकरण में, समीकरण मान लीजिए 3, ठीक, तो इसका मान समीकरण नंबर 3 में रखेंगे तो क्या हो जाएगा, एफ बराबर क्या हो जाएगा 9.0 इंटू टेन की पावर 9, ठीक, Q one Q two upon R square, ठीक है ना, और इसका मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ठीक है ना। यही हमारा क्या होता है, कूलाम का नियम होता है। अभी और आगे थोड़ा समझेंगे और आपको अच्छी तरीके से बताने का प्रयास करेंगे। तो इतनी बात आपको समझ में आई, समझ में आ गई हो कूलाम का नियम क्या है। तो आप सभी लोग एक बार लाइक कर दीजिए इसी बात पर कि यहाँ पर हमें समझ में आ गया, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को यहाँ पर अच्छी तरीके से, ठीक है ना। अब देखिए, अब एक चीज़ और समझ ले, यदि हम क्या लिखें, अब यदि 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 वायु अथवा निर्वात में, किसमें, वायु अथवा निर्वात की बात करें, ठीक, तो वायु अथवा निर्वात की अगर हम बात करें तो के बराबर क्या होगा, के बराबर आपका होता है one upon four pi epsilon naught, ठीक, ये आपके लिए होता है। तो यहाँ पर रखेंगे मान तो क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मान रखेंगे तो क्या आने वाला है, समझ लीजिए सभी लोग अच्छी तरीके से। तो क्या आएगा यहाँ पर, एफ बराबर क्या आएगा, one upon four pi epsilon naught, ठीक, Q one Q two upon यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर, ठीक। एक ये फार्मूला भी आपका होता है जो कि न्यूटन का यानी कूलाम का नियम होता है, ठीक है ना। तो समझ में आया आप सभी को, अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से पूरा कूलाम का नियम लिख देना। अगर आप इतना लिखते हैं तो आपको डेफिनेटली है कि अच्छा से अच्छा नंबर आपको दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपके लिए क्या है, दूसरा नंबर प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न कह रहा है कि संधारित्र की परिभाषा दीजिए। किसकी परिभाषा देना है, संधारित्र की परिभाषा दीजिए। दर्शाए गए चित्र में परिपथ के प्रत्येक संधारित्र का आवेश ज्ञात कीजिए। यहाँ पे क्या कह रहा है, जो प्रत्येक कैपेसिटर लगे हुए हैं ना, इन प्रत्येक का क्या करना है आपको, आवेश बताना है, और कह रहा है कि संधारित्र की परिभाषा को बताइए। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, संधारित्र की परिभाषा लिखेंगे, उसके बाद इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे।
तो यहाँ पर देखिए जो संधारित्र की धारिता का जो फार्मूला होता है आपके लिए क्या होता है, चलिए उसके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं आपको। तो क्या होता है, किसी संधारित्र की धारिता उसकी एक प्लेट को दिए गए आवेश, मान लीजिए कोई संधारित्र है हमारे पास, कोई कैपेसिटर है हमारे पास, देखिए मैं आपको थोड़ा देखने दिखाने का प्रयास करता हूँ जो हमारे पास कैपेसिटर आता है कैसे आता है, ठीक है ना। तो कैपेसिटर में क्या होता है मेजरली आपको ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आपको एक प्लेटें लगी होती हैं, ठीक, और इसके बीच में एक, अ, संधारित्र वाला पदार्थ भरा होता है, ठीक है ना। और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर इधर माइनस है तो इधर प्लस होगा, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा, तो ये आपका कैपेसिटर है, ध्यान दीजिएगा। तो किसी संधारित्र की धारिता उसकी एक प्लेट को दिए गए आवेश, मान लीजिए एक प्लेट को दिए गए आवेश, ठीक, तथा दोनों प्लेट के बीच उत्पन्न विभवांतर, मान लीजिए जिसको हम क्यू आवेश दे रहे हैं तो इसके बीच जो विभवांतर वी उत्पन्न हो रहा है, विभव का जो अंतर उत्पन्न हो रहा है, उसके अनुपात को कहते हैं या उसके अनुपात को हम कहेंगे। मान लीजिए अगर संधारित्र की धारिता को अगर हम सी माने तो जो इनका आवेश है क्यू माने, जो इनका दिया गया आवेश क्यू है, तो जो इनका वोल्टेज विभवांतर वी है, इसका, इसका अनुपात होगा वो क्या होगा, क्या होगा मेरे प्यारे बच्चा लोग, संधारित्र की धारिता होगा, यानी कि सी बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बाई वी, ठीक, क्या हो जाएगा, सी बराबर क्यू बाई वी हो जाएगा। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो समझ में आया कि संधारित्र की धारिता का जो फार्मूला होता है क्या होता है, संधारित्र की धारिता सी बराबर क्यू बाई वी, ठीक है ना। मतलब किसी संधारित्र की धारिता उसकी एक प्लेट को दिए गए आवेश तथा दोनों प्लेटों के बीच उत्पन्न विभवांतर के अनुपात के बराबर होती है, अर्थात संधारित्र की धारिता होती है सी बराबर क्यू बाई वी होती है। समझ में आया इतनी बात। अब चलिए इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं जो आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, संधारित्र की परिभाषा तो हमने कर लिया, ठीक। दर्शाए गए चित्र में परिपथ के प्रत्येक संधारित्र का आवेश आपको निकालना है, ठीक। तो इसमें देखिए सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो सॉल्व करेंगे तो देखिए छह माइक्रोफैराड और तीन माइक्रोफैराड इधर है, ठीक है ना, ठीक। और यहाँ पर इधर बारह और चार है। तो आप सभी लोग बताएंगे कौन से श्रेणी में, श्रेणी में है कि सीरीज में है, कौन सी में है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये किस में है, सीरीज में है, किस में है, सीरीज में है, और ये भी सीरीज में होगा आपका। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? तो इसमें लिखेंगे छह माइक्रोफैराड और तीन माइक्रोफैराड, यानी कि six microfarad and three microfarad किसमें है, सीरीज में है, किसमें है, श्रेणी क्रम में है, किसमें है, श्रेणी क्रम में है, तो पहला पॉइंट हम यही सॉल्व करेंगे, जब ये श्रेणी क्रम में है तो वन अपान सी वन बराबर, ठीक है ना, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर one upon six plus one upon three. अगर यही समांतर में होता तो C one plus C one कर, C one plus C two कर देते हम। इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, वन प्लस टू यानी कि अपान क्या लिखेंगे यहाँ पर सिक्स, जब कॉमन ले लेंगे तो सिक्स वन जा सिक्स और तीन दूना छः यानी थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा टू ऊपर, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री अपान सिक्स यानी कि वन अपान सी वन बराबर, अगर वन अपान सी वन बराबर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा थ्री अपान सिक्स बराबर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा सी वन बराबर यहाँ पर टू आ जाएगा, टू माइक्रोफैराड, क्या टू माइक्रोफैराड, क्योंकि इसको हम बदल देंगे तो यहाँ से अगर सी वन बराबर लिखेंगे तो सिक्स अपान थ्री लिखेंगे, ठीक है ना। तो इतना समझ में आया आपको, समझ में आ गया होगा। चलिए ध्यान दीजिएगा, अब इसी प्रकार ध्यान दीजिएगा, इसी प्रकार जो हमारा ये कैपेसिटर लगा वो बारह और चार, इस ये भी किस में है, श्रेणी में है, तो इसको भी सॉल्व करेंगे तो इसी प्रकार बारह microfarad and, and four microfarad ये भी किस में है, श्रेणी क्रम में है, किस में है, श्रेणी क्रम में है, ठीक। जब ये भी श्रेणी क्रम में है तो यहाँ से लिखेंगे सी टू बराबर, इसको भी वन अपान सी टू कर लीजिए, एक बटे बारह प्लस एक बटे चार, इसको भी सॉल्व करेंगे तो बारह एलसीएम लेंगे तो वन प्लस थ्री हो जाएगा बराबर फोर अपान ट्वेल्व, ठीक है ना। यानी सी टू बराबर क्या लिखेंगे यहाँ पर, सी टू बराबर लिखेंगे ट्वेल्व अपान फोर, तो यहाँ पर थ्री आपका माइक्रोफैराड आ जाएगा। कितना, थ्री माइक्रोफैराड आपका आ गया। तो हमने एक यहाँ पर कैपेसिटर बनाया थ्री माइक्रोफैराड का, हमने एक ऊपर बनाया दो माइक्रोफैराड का। इतना आपको समझ में आया कि नहीं समझ में आ गया होगा। अब देखिए, अब देखिए, अब Q बराबर हमें मालूम है सी वी, ठीक, या C बराबर Q by V होता है, तो Q को हमने इधर ले आ लिया, या यहाँ पर C बराबर Q by V होता है तो Q बराबर क्या होगा, सी वी इधर मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, तो ध्यान दीजिएगा, ठीक। इतना आपको समझ में आया, इतना समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। अब देखिए, अब हम आगे क्या सॉल्व करेंगे, इतना आपको समझ में आ रहा है, इतना समझ में आ गया होगा सभी मेरे प्यारे बच्चों को, ठीक है ना। और एकदम हम बेहतरीन तरीके से बताने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है ना। तो Q बराबर क्या होता है, CV होता है। अगर हम Q1 निकालें तो क्या हो जाएगा, C1 one into we, क्योंकि अगर हम श्रेणी की बात करते हैं तो श्रेणी में जो आपका वोल्टेज होगा वो समान होगा, जो कि वोल्टेज इसमें दिया हुआ है ट्वेंटी वोल्ट, सभी में वही वोल्टेज आएगा, ठीक।
तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी वन इंटू बी हो जाएगा। तो सी वन का मान कितना दे रखा है, टू माइक्रोफैराड, तो यहाँ पे रखेंगे टू माइक्रोफैराड, ठीक, इंटू जो वोल्टेज का मान दे रखा है टू वोल्ट, ट्वेंटी वोल्ट दे रखा है, इसको सॉल्व करेंगे तो फोर्टी माइक्रोफैराड माइक्रोकुलाम, ठीक, ये आपका हो जाएगा। अगर हम Q2 की बात करें तो Q2 बराबर क्या हो जाएगा, C2 into we हो जाएगा, बराबर C2 का मान कितना दे रखा है, तीन माइक्रोफैराड हमने अभी निकाला था यहाँ पे, और इंटू इसका मान वोल्टेज का मान बीस बराबर क्या हो जाएगा, सिक्सटी माइक्रोकुलाम, ठीक, ये आपका हो जाएगा। तो अब देखिए अगर हम छः माइक्रोफैराड और तीन माइक्रोफैराड में देखें तो जो उसका आवेश होगा वो चालीस कुलाम माइक्रोकुलाम होगा, ठीक, किसका होगा, चालीस माइक्रोकुलाम होगा। अगर हम आ, ध्यान दीजिएगा, अगर हम बारह और चार माइक्रोफैराड का निकालें जो इसमें आवेश होगा, इसमें कितना आवेश होगा, इसमें साठ माइक्रोकुलाम का आवेश होगा। तो लिखिए आप यहाँ नीचे क्या लिखेंगे, सिक्स माइक्रोकुलाम, नोट में लिखिएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर सिक्स माइक्रोकुलाम व तीन माइक्रो माइक्रोफैराड माइक्रोकुलाम माइक्रोफैराड में माइक्रोफैराड में चालीस माइक्रोकुलाम का आवेश होगा तथा तथा ध्यान दीजिएगा, तथा बारह microfarad and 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 four microfarad में कितना आवेश होगा, यहाँ पर सिक्सटी माइक्रोकुलाम का आवेश होगा। कितना, सिक्सटी माइक्रोकुलाम का आवेश होगा। तो समझ में आया, यहाँ पे आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो सभी लोग इसको अच्छी तरीके से लिखिए, अच्छी तरीके से करने का प्रयास करिए, ठीक है ना। तो चलिए ध्यान दीजिएगा सभी लोग। तो इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी मेरे प्यारे बच्चा लोग सभी लोग। तो आपको देखिए ध्यान दीजिएगा, इसी तरीके से आपको निकालना है, अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को समझाना है, ठीक है ना। आप आप पूछेंगे सर ये बताइए तब इसका क्या मतलब है, दो दस, दस पर दस ओम का जो प्रतिरोध लगा इसका कोई मतलब नहीं है। जब हमारा काम ऐसे ही हो जा रहा है तो इसका कोई काम नहीं है, यहाँ पर ऐसे ही दिखाने के लिए दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इस बात को आप नोटिस कर लीजिए, सभी चीज़ों का यूज़ कभी-कभी नहीं होता है, कभी-कभी हो भी जाता है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे इसको निकाल रहे हैं। निकालने का तरीका ये भी है, आप पहले रेजिस्टेंस निकाल लेते, उसके बाद प्रत्येक कदम निकालते, तो लेकिन यहाँ पर आवेश पूछ रहा है, ठीक है ना, तो इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। चलिए ध्यान दीजिएगा, आगे बात कर। अब ये भी देखिए बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए, ठीक है ना। अब इस क्वेश्चन में देखिए क्या दे रखा है, इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे, इसमें देखिए क्या दे रखा है, तांबे में मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो घनत्व है, जो तांबा है ना, तांबे में जो मुक्त इलेक्ट्रॉनों का जो घनत्व है 8.5 इंटू टेन की पावर 28 मीटर की पावर माइनस थ्री है, ठीक। तो जो तांबे में जो इलेक्ट्रॉन का जो घनत्व है, जो इलेक्ट्रॉनों की मात्रा है, कितना दे रखा है, Eight point five into ten की पावर ट्वेंटी एट मीटर की पावर माइनस थ्री है। बीस सेंटीमीटर लंबाई कितना, बीस सेंटीमीटर लंबाई तथा 1.0 सेंटीमीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ परिच्छेद के तांबे के तार से होकर प्रवाहित धारा का मान ज्ञात कीजिए, ठीक। और तार से चार वोल्ट की बैटरी जुड़ी है, इस तार से कितनी वोल्ट की, चार वोल्ट की बैटरी जुड़ी है तथा तार में इलेक्ट्रॉनों की जो गतिशीलता है वो 4.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की power minus six metre square volt की पावर माइनस वन सेकेंड की पावर माइनस वन है। इतनी बात आपको समझ में आ रही है ना? तो चलिए इसको भी अच्छी तरीके से पढ़ते हैं। और पहले हम क्या लिखेंगे, जो जो चीजें इसमें दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इसमें दिया हुआ है, यहाँ पे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है लंबाई। तो सभी लोग बताएंगे लंबाई कितना दे रखा है इसमें। लंबाई आपको दे रखा है ट्वेंटी सेंटीमीटर। कितना दे रखा है, ट्वेंटी सेंटीमीटर। अगर इसको हम मीटर में चेंज करें, ध्यान दीजिएगा, अगर इसको हम मीटर में चेंज करें तो आप सभी लोग बताएंगे एक मीटर बराबर कितना होता है, सौ सेंटीमीटर। अगर यहीं पर सौ सेंटीमीटर होता है, अगर यहीं पर हम एक सेंटीमीटर निकालें तो कितना हो जाएगा, एक बटे सौ मीटर। या यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर इसको निकालें टेन की पावर माइनस टू मीटर, ठीक। और इसको पॉइंट जीरो जीरो, ठीक है ना, यहाँ पर अगर इसको लिखना चाहें तो पॉइंट जीरो वन भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको मीटर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पर। तो इसको जब निकालेंगे तो दो दशमलव इधर आएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पॉइंट टू जीरो मीटर, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा सभी लोग, यहाँ पर क्या होगा, पॉइंट जीरो वन, ठीक, मीटर, ठीक है ना। तो ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक। अभी आपको मीटर में बदल गया, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो आपका घनत्व दे रखा है वो मीटर में दे रखा है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि सभी राशियां जब हमारी बराबर होंगी तभी हम किसी सवाल को या किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है ना। और अब देखिए क्षेत्रफल की बात करेंगे तो क्षेत्रफल आपके लिए ध्यान दीजिएगा, क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल ए बराबर क्या होगा, वन पॉइंट जीरो सेंटीमीटर स्क्वायर, क्या होगा, सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर वन इंटू टेन की पावर माइनस फोर मीटर, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। बैटरी क्या, बैटरी वी बराबर फोर वोल्ट, ठीक, और इलेक्ट्रॉनों, यहाँ बैटरी कितना दे रखा है ध्यान दीजिएगा, बैटरी तार से चार वोल्ट की बैटरी जुड़ी है, कितनी वोल्ट की बैटरी जुड़ी है, चार वोल्ट की बैटरी जुड़ी हुई है, ठीक। और इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलता कितनी दे रखी है, इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता, ठीक है ना। तो गतिशीलता जो हमारी दे रखी है, गतिशीलता इसमें आपको दे रखी है कितना, माइक्रो, अ, म्यू बराबर 4.5 इंटू टेन की power minus six metre square volt की पावर माइनस वन और सेकेंड की पावर माइनस वन, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा, ठीक। और आवेश की बात करें तो आवेश ई बराबर कितना दे रखा है आपको, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम आपका आवेश दे रखा है, ठीक। और एक चीज और आपको दे रखा है इलेक्ट्रॉनों का घनत्व, तो इलेक्ट्रॉन का जो घनत्व है, इलेक्ट्रॉनों का, इलेक्ट्रॉनों का, इलेक्ट्रॉनों का घनत्व इसमें दे रखा है। तो घनत्व कितना दे रखा है, अगर घनत्व की बात करें तो आपको दे रखा है एन बराबर कितना होता है, एट पॉइंट दिया हुआ है एट पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी एट मीटर की पावर माइनस थ्री, ठीक, ये आपको दे रखा है। अब देखिए, अब आपके पास देखिए क्या क्या चीज है, यल है, ठीक, यल है, ए है, वी है, ठीक है ना, म्यू है, और क्या है, आवेश है, और क्या है, घनत्व एन है। तो आप एक फार्मूला जानते हैं, हम जानते हैं कि क्या जानते हैं, आ, कि प्रवाहित धारा जो होती है, प्रवाहित धारा, देखिए इसमें निकालना क्या है, प्रवाहित धारा का मान निकाल लिए। तो प्रवाहित धारा का आप सोचिए कितने फार्मूले आपको मालूम है, ठीक है ना। तो प्रवाहित धारा बराबर क्या होता है, आई का मान इसमें निकालना है, अगर नहीं मालूम है तो आप निकाल लीजिए। तो प्रवाहित धारा बराबर, प्रवाहित धारा बराबर क्या होती है, I is equal to क्या होता है, N E A V D, ठीक, वी ई डी। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आई बराबर क्या होता है, N E A V D बराबर क्या होता है, यानी म्यू, ठीक, म्यू वी अपान एल, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो अब यहाँ पर सारे मान को हम पुटअप करेंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अगर हम वी डी की बात करें, वी डी की बात करें तो वी डी बराबर क्या होगा, mu into V by L, ठीक। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करेंगे तो एन का मान कितना है, पहले रख दीजिए एट पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर ट्वेंटी एट, ठीक, इंटू ए का मान कितना है, ए का मान ऊपर हमने निकाला क्षेत्रफल कितना निकाला था, वन इंटू टेन की पावर माइनस फोर, ठीक। और इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है सभी लोग जानते हैं, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus nineteen coulomb into micro, इसका म्यू का मान कितना दे रखा है, फोर पॉइंट फाइव, कितना रखा है, फोर पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, ठीक। और ध्यान दीजिएगा इंटू अब वी का मान कितना दे रखा है, वोल्टेज का मान चार वोल्ट आपको दे रखा है, ठीक। नीचे अगर यल की बात करें, यल का मान ऊपर ही हमने निकाला था पॉइंट टू ज़ीरो, ठीक। सारे मान को मैंने पुटअप किया, यहाँ पर आई का मान निकलेगा, तो यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो आई बराबर कितना हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चा लोग, सभी लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा, आई बराबर निकालेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बाईस दशमलव चार एम्पियर। तो सभी लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा अच्छी तरीके से और अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक। तो समझ में आया सभी को, अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि इसका मान कितना आएगा। इसका मान कितना आएगा, एक सौ बाईस दशमलव चार एम्पियर आपका आंसर इसका आ जाएगा, ठीक है ना। तो समझ में आया, समझ में आ गया होगा। चलिए आगे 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 आपको बताते हैं, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही शानदार और बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है आपके लिए। क्वेश्चन क्या कर रहा है पहले उसको अच्छी तरीके से समझिए, उसके बाद अच्छी तरीके से सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, परस्पर लंबवत रखी आर त्रिज्या की जो संकेंद्रित वृत्ताकार कुंडलियों के समान धारा आई प्रवाहित करने पर उनके परिणामी चुंबकीय आघूर्ण का मान ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। इसमें कह रहा है कि दो परस्पर लंबवत रखी आर त्रिज्या की जो संकेंद्रित वृत्ताकार, मतलब हम कह रहे हैं कि एक संकेंद्रित वृत्ताकार हमारा ये है, ठीक, और, और हमारा एक संकेंद्रित वृत्ताकार हमारा ये है। ध्यान दीजिएगा सभी लोग अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो ये भी इस, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, लंबवत है। ये दोनों एक दूसरे क्या है, लंबवत है। ये भी लंबवत होगा और ये भी लंबवत होगा, ठीक। ये एक दूसरे क्या है, लंबवत हैं, तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक। तो परस्पर लंबवत रखी आर त्रिज्या की दो संकेंद्रित वृत्ताकार कुंडलियों में समान धारा आई प्रवाहित करने पर उनके जो परिणामी चुंबकीय आघूर्ण का सूत्र है वो आपको निकालना है, ठीक। तो परिणामी बल यहाँ पर क्या हो जाएगा, जो परिणामी बल है, ठीक, तो निकालेंगे जो परिणामी बल है। तो पहली बात तो आप यही समझ लीजिए, ये आपको संकेंद्रीय है, मतलब एक दूसरे पर केंद्रित हैं, लेकिन वे कैसे हैं, लंबवत हैं, ठीक। तो इस बात को आप नोट कर लीजिए। तो परिणामी बल एफ आर बराबर क्या हो जाएगा, एफ आर बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट, मान लीजिए अगर इसको हम एफ वन माने, इसको एफ टू माने, तो परिणामी जो बल होगा हमारा क्या होगा, एफ वन का स्क्वायर, ठीक, क्या होगा, एफ वन का स्क्वायर और प्लस एफ टू का स्क्वायर, ठीक। जबकि दोनों बराबर हैं, जब दोनों बराबर हैं किसके बराबर हैं, एफ के बराबर हैं, तो यहाँ पर एफ वन बराबर एफ रखेंगे, एफ टू बराबर एफ रखेंगे, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट टू एफ, क्या हो जाएगा, अंडर रूट टू एफ, ठीक। ये आपको समझ में आया, समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। अब देखिए अतः, अतः यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, अतः चुंबकीय आघूर्ण, क्या, चुंबकीय आघूर्ण, ठीक है ना। तो चुंबकीय आघूर्ण टाउ बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पर टाउ बराबर क्या होता है, सभी लोग जानते हैं, बल इंटू बल के बीच की दूरी। क्या होता है, बल इंटू बल के बीच की दूरी, ठीक, क्या होता है, बल इंटू बल के बीच की दूरी, ठीक, बल के बीच की दूरी। तो समझ में आया, इतना समझ में आया। तो अब देखिए, अब ध्यान दीजिएगा, इसको हम क्या मान ले, समीकरण नंबर एक मान ले। तो इतना बात आपको समझ में आई। पहली बात तो यही कहा कि ये दोनों एक संकेंद्री वृत्त है, मतलब एक दूसरे पर निर्भर है, लेकिन ये क्या है, लंबवत है, एक दूसरे के लंबवत है, ठीक है ना। तो इस बात को आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पर बल बराबर क्या होगा, I L B, क्या बल जो होता है I L B होगा, ठीक, और जो इनके बीच की दूरी है बी साइन थीटा, क्योंकि लंबवत है, अगर क्षैतिज होता तो कास थीटा आता, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर देखा जाए तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा सभी लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण आपके लिए हो जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा सभी लोग। अब देखिए, अगर समीकरण नंबर एक से निकालें, ठीक है ना, तो ये जो I L B है इस बल के बराबर है, तो यह बराबर कितना I L B, ठीक। तो जब इसके बराबर है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, under root two I L B, ठीक, इंटू बी साइन थीटा। समझ में आया कि नहीं समझ, क्योंकि ये बल ही है तो ये किसके बराबर होगा, एफ बराबर क्या है, I L B के बराबर होगा, तो अंडर रूट किसके बराबर हो जाएगा, टू I L B के बराबर हो जाएगा। समझ में आया। तो टाउ बराबर क्या हो जाएगा, समीकरण नंबर एक से टाउ बराबर क्या हो जाएगा, under root I L B, ठीक, पाई आर स्क्वायर. जो देखिए ये क्या है, बल के बीच की दूरी है, बल के बीच की दूरी है, तो बल के बीच की दूरी आपका वृत्ताकार होगा, तो वृत्ताकार कितना है, वृत्ता, वृत्ताकार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, ये आपका हो जाएगा, ठीक। मान लेते हैं, माना, माना बी बराबर कितना मान ले, एक टेस्ला मान ले, कितना मान ले हम, बी बराबर कितना मान ले, एक टेस्ला अगर हम मान ले, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, टाउ बराबर क्या हो जाएगा, under root two pi I R square, ठीक है ना, I R square, ये आपके लिए हो जाएगा। समझ में आया, अगर यहाँ पर आर स्क्वायर माने तो, ठीक। तो समझ में आया सभी को, ये आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण आपके लिए प्रश्न हो जाएगा, जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है और बेहद ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। तो टाउ बराबर क्या हो जाएगा, under root two pi R square, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए, तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखिए आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट, बहुत ही शानदार प्रश्न और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, एक ऊंचाई ट्रांसफार्मर में क्या कह रहा है, हमारे पास एक ऊंचाई ट्रांसफार्मर जिसे क्या कहते हैं, स्टेप अप ट्रांसफार्मर। अगर इसे इंग्लिश में बात करें तो ऊंचाई ट्रांसफार्मर को हम क्या कहेंगे, समझ लीजिए आप सभी लोग, ऊंचाई ट्रांसफार्मर, ठीक। ऊंचाई ट्रांसफार्मर की बात करें तो इसका जो नाम होता है इंग्लिश में स्टेप अप ट्रांसफार्मर, ठीक। कहने का मतलब ये वोल्टेज को बढ़ाने का कार्य करते हैं। अगर ऊंचाई ट्रांसफार्मर की बात करें तो ये हमेशा क्या करेंगे, वोल्टेज को बढ़ाने का कार्य करेंगे और जो करंट होगी उसको कम करने का काम करेंगे, ठीक। तो इसमें आप देखेंगे जो करंट होगी कम दी जाए, ज़्यादा दी जाएगी तो करंट को हमेशा कम करके ये निकालेंगे, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिएगा, ये हमेशा क्या करते हैं, करंट को कम करते हैं और क्या करते हैं, वोल्टेज को बढ़ाने बढ़ाते हैं, ठीक। तो अब देखिए ध्यान दीजिए, जब हम सॉल्व करेंगे ना तब भी आप देखेंगे तो इसमें आपको अगर वोल्टेज कम रहेगा तो वोल्टेज बढ़ा हुआ दिखेगा दिखेगा दूसरी कुंडली में, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए, जैसे मान लीजिए आपके पास क्या है, ट्रांसफार्मर है, ठीक, ये आपके पास क्या है, ट्रांसफार्मर है। मैं आपको थोड़ा समझाने का प्रयास करूंगा यहाँ पर। मान लीजिए ये आपके पास क्या है, ट्रांसफार्मर है, ठीक, ये आपके पास क्या है, ट्रांसफार्मर है। तो क्या कर रहा है इसमें, मान लीजिए आपका फेरों की संख्या इधर क्या है, इधर ज़्यादा है, ठीक, इधर क्या है, ज़्यादा है, और ध्यान दीजिएगा, ठीक, ये मान लीजिए आपके पास ट्रांसफार्मर है, इधर फेरों की संख्या कम है, इधर फेरों की संख्या ज़्यादा है, तो ये क्या होगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा, ठीक। समझ में आ रहा है नहीं समझ में आ रही है? तो ये हमारा क्या होगा, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा। इसमें अगर हम देखेंगे तो इसमें इधर आई क्या होगी, कम जाएगी, ज़्यादा जाएगी, आई ज़्यादा जाएगी, और इधर आई का मान क्या होगा, कम हो जाएगा। इधर वोल्टेज क्या होगा, वोल्टेज क्या होगा, कम जाएगा, लेकिन इधर वोल्टेज का मान क्या हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। ये प्राथमिक कुंडली है, क्या है, प्राथमिक कुंडली है, और ये हमारी क्या है, द्वितीयक कुंडली है, क्या है, द्वितीयक कुंडली है। तो यही बात आपको समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? तो समझ में आया आपको, इतनी बात समझ में आई, समझ में आ गई होगी। अब चलिए, अब इस बात को भी ध्यान दीजिएगा, अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करिएगा कि मैं समझाने क्या वाला हूँ। पहले देखिए क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ, अभी तो मैंने ऊंचाई ट्रांसफार्मर के बारे में ही बताया, अभी क्वेश्चन को पढ़ा ही कहाँ है हमने। तो यहाँ पर देखिए, एक ऊंचाई ट्रांसफार्मर में प्राथमिक तथा द्वितीयक कुंडलियों के फेरों की संख्या का अनुपात, अगर हम फेरों की संख्या का अनुपात देखें, यानी कि प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या और द्वितीयक कुंडली में फेरों की संख्या, अगर प्राथमिक कुंडली में जो फेरों की संख्या है, देखिए ध्यान दीजिएगा, उसको एन पी माने, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर एन पी और अनुपात किसका दे रहा है, अनुपात एन या सेकेंडरी की, ठीक। तो समझ में आया कितना है, एक अनुपात दो सौ है। यदि इसे 200 वोल्ट था 2 एम्पियर की प्रत्यावर्ती धारा के मेन से जोड़ दिया जाए, क्या कर दिया जाए इसको, इसको हम जोड़ दें कितने वोल्ट की धारा से, 200 वोल्ट की धारा से जोड़ दें और इसमें धारा कितनी दे दें, 2 एम्पियर की धारा दे दें। समझ में आया। तो इसमें पूछ क्या रहा है, द्वितीय कुंडली में अधिकतम धारा कितनी है ज्ञात कीजिए। तो आज जाहिर सी बात है इसमें 2 एम्पियर है, तो हमने आपको बताया इधर धारा कम ही मिलेगी, 2 एम्पियर से कम ही मिलेगी। तो ये भी आपका एक ट्रिक हो सकता है कि सॉल्व करने का, अगर धारा ज़्यादा आ रही तो समझिए हमारा सवाल गलत सॉल्व हुआ है, ठीक। तो इस बात को याद कर लीजिए। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करेंगे तो पहले हम क्या लिखेंगे, दे रखा है आ, फेरों की संख्या का अनुपात। तो इसमें क्या दे रखा है, पहले हम क्या लिखेंगे, फेरों की, फेरों की संख्या का अनुपात, का अनुपात आपको दे रखा है। अनुपात कितना दे रखा है, अनुपात आपको दे रखा है एन पी, ठीक, अनुपाते एन एस आपको दे रखा है वो एक अनुपाते दो सौ, ठीक, ये आपको दे रखा है। और यहाँ पर अगर फेरों की संख्या का अनुपात हमने आपको पहले ही बताया प्राथमिक और द्वितीय कुंडली में, एन पी को प्राथमिक कुंडली और एन एस को सेकेंडरी कुंडली आपको कहते हैं, ठीक है ना। तो चलिए अब देखिए प्राथमिक कुंडली में क्या कह रहा है, प्राथमिक कुंडली में कुंडली के सिरों पर, सिरों पर विभवांतर, क्या विभवांतर बराबर क्या हो जाएगा, वीपी बराबर क्या हो जाएगा, 200 वोल्ट, क्या हो जाएगा, 200 वोल्ट, ठीक। जब विभवांतर कितना 200 वोल्ट हो जाएगा तो प्राथमिक कुंडली, क्या प्राथमिक कुंडली, प्राथमिक कुंडली में धारा, में धारा आईपी बराबर 2 एम्पियर, कितना 2 एम्पियर, या वीएस बराबर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क। सेकेंडरी में आपको वोल्टेज निकालना होगा और सेकेंडरी की आपको क्या निकालना होगा, धारा को फाइंड करना होगा, क्योंकि हमें सेकेंडरी का ना तो वोल्टेज मालूम है ना तो धारा मालूम है, ठीक। इन दोनों को आपको निकालना रहेगा। तो समझ में आया इतनी बात, इतना आईपी में हमें 2 एम्पियर दे रखा है और, और वीपी हमें दे रखा है, वीपी कितना दे रखा है, 200 वोल्ट दे रखा है, प्राथमिक प्राइमरी में वोल्टेज दे रखा है, ठीक है ना। तो चलिए जो सूत्र होता है, सूत्र क्या होता है, पहले सूत्र लिख लीजिए आप लोग। सूत्र देखिए आप लोग क्या होता है, सूत्र भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। वी एस अपान वी पी बराबर एन एस अपान एन पी, ठीक, मतलब सेकेंडरी में वोल्टेज अपान प्राइमरी में वोल्टेज बराबर सेकेंडरी में कुंडली की संख्या बटे प्राइमरी में कुंडली की संख्या। समझ में आया? समझ में आ गया होगा, ठीक। चलिए आगे सॉल्व करेंगे। द्वितीय कुंडली, क्या द्वितीय कुंडली क्या लिखेंगे, द्वितीय कुंडली में विभवांतर, इसमें जो विभवांतर होगा वो आप लिखिएगा। तो इसमें जो विभवांतर आपका आएगा, विभवांतर निकालेंगे तो विभवांतर वी एस बराबर क्या निकलेगा, यहाँ पे वी एस रखेंगे तो ये उधर जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो V P into N S upon N P, ठीक, ये आपके लिए हो जाएगा। तो इतना आपको समझ में आया। तो वी पी का मान हमने आपको बताया कितना था, 200 वोल्ट, ठीक, प्राथमिक में जो वोल्टेज है 200 वोल्ट, ठीक, सॉरी स्टूडेंट यहाँ पर 200 वोल्ट, ठीक। अब एन एस का मान आपको दे रखा है, एन एस सेकेंडरी में जो कुंडली की संख्या कितनी थी, 200 थी, ठीक, और प्राथमिक कुंडली की जो संख्या थी कितनी थी, एक थी, ठीक। इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो टू टू ज़ा फोर और कितना जीरो है, एक दो तीन चार, चार जीरो आप लगा दीजिए, एक दो तीन चार वोल्ट। तो हमने क्या कहा था, हमने क्या कहा था आपसे, तो मैंने आपसे क्या बताया था कि अगर transformer step down step up है या ऊंचाई ट्रांसफार्मर है तो हम कम वोल्टेज देंगे, लेकिन वो हमें वोल्टेज क्या देगा, ज़्यादा देगा, हमेशा ज़्यादा देगा, ध्यान दीजिएगा। और हमने करंट के बारे में भी बताया था कि करंट हम क्या देंगे, ज़्यादा देंगे, तो वह सेकेंडरी कुंडली में करंट को कम देगा। चलिए उसको भी हम निकाल लेते हैं अच्छी तरीके से, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा, अब एक सूत्र और लिखिएगा आप लोग, एक सूत्र और लिखिएगा, वो सूत्र क्या है, V P into I P बराबर वी एस इंटू I S. इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, वी पी अपान वी एस बराबर I S upon I P, ठीक, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, I S upon I P बराबर, ठीक, आप इसको इस तरीके से वी पी अपान वी एस, ये तो आप लिख सकते हैं। लेकिन जैसे आपको यहाँ पर लिखना है I P, इस तरीके से लिख सकते हैं I P upon I S, ठीक, हमने अब उल्टा कर दिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए इसको हमने इधर किया, अब इसको हमने इधर करेंगे तो वी एस अपान वी पी, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। तो इसमें बदल जाएगा। तो सूत्र हमारा मेन यही होता है। तो इस सूत्र में हम रखेंगे, क्या रखेंगे, ध्यान दीजिएगा, हमें मालूम है, क्या मालूम है हमें, हमें मालूम है क्या, I S बराबर, अब देखिए क्या हो जाएगा, I S बराबर क्या हो जाएगा, I S बराबर आपका हो जाएगा V P into I P upon यहाँ पर क्या हो जाएगा वी एस, ठीक, समझ में आया? इतना आपको समझ में आ गया होगा। तो वीपी का मान कितना था? 200 वोल्ट, ठीक, इंटू प्राइमरी में जो करंट आई थी 2 एम्पियर आई थी, और जो सेकेंडरी का जो वोल्टेज था कितना भी निकाला हमने, चालीस हजार, कितना निकाला था? चालीस हजार निकाला था। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, टू टू जा फोर हो जाएगा, एक टू से एक टू कैंसिल, ठीक, यहाँ पे कितना बचा? वन बचा, यानी कि one upon one double zero, यही बचा आपका, ठीक। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो पॉइंट जीरो वन एम्पियर। तो हमने आपको क्या बताया था कि अगर हम करंट ज़्यादा देंगे तो उधर करंट हमारी कम मिलेगी। तो प्रूफ हुआ ना, ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर है आपके लिए। तो समझ में आया, इस बात को अच्छी तरीके से आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ पर कैसे हमारा निकला, ठीक है ना। तो समझ में आया, हमारी जो सेकेंडरी जो करंट I I S कितनी आई, पॉइंट जीरो वन एम्पियर, और जो सेकेंडरी हमारा वोल्टेज आया वी एस कितना आया, चालीस हजार वोल्ट आपका आया। तो समझ में आया, इस तरीके से आप यहाँ पर निकाल सकते हैं। चलिए आगे आपको बताते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है, और सभी लोग अभी ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और अच्छी तरीके से मन लगाकर पढ़ाई करिएगा, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे ध्यान देते हैं। चलिए अब देखिए यहाँ पर बहुत ही एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है आपके लिए जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए यहाँ पर आपके लिए हम वही क्वेश्चन को लाए हैं जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, और जो न्यूमेरिकल हमने आपको बता रहा है ना, तो वे न्यूमेरिकल्स भी आपके बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। और आप जैसे एक न्यूमेरिकल समझ लिए हैं तो आप ध्यान दीजिएगा, उससे आप कई क्वेश्चन कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने एक न्यूमेरिकल आपको बताया सिर्फ आप वही सॉल्व कर सकते हैं, आप उससे बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। तो किसी प्रिज्म के पदार्थ की वर्ण विक्षेपण क्षमता से क्या तात्पर्य है आपको ये बताना है। तो यहाँ आप ध्यान दीजिएगा, जब सूर्य का श्वेत प्रकाश एक पतले प्रिज्म में से गुजरता है, तो कहने का मतलब मान लीजिए जब कोई सूर्य का श्वेत प्रकाश है, सूर्य आप देखेंगे जो प्रकाश निकलता है, जो उसका श्वेत प्रकाश है क्या कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, श्वेत प्रकाश एक पतले प्रिज्म से गुजरता है। किससे गुजरता है? एक पतले प्रिज्म से गुजरता है। तो बैगनी तथा लाल रंगों की निर्गत किरणों के बीच, किसके बीच? बैगनी तथा लाल किरणों के बीच, यानी निर्गत किरणों के बीच उत्पन्न कोणीय परिक्षेपण, क्या जो उत्पन्न कोणीय परिक्षेपण है तथा मध्यवर्ती अर्थात पीले रंग की किरण के लिए विचलन कोण का अनुपात को प्रिज्म पदार्थ की वर्ण विक्षेपण क्षमता कहते हैं। ठीक, इसे ग्रीक अक्षर ओमेगा से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है ना।
तो ध्यान समझिएगा, इसमें कह क्या रहा है कि मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है, प्रिज्म है। प्रिज्म आप कैसे बनाएंगे, ध्यान दीजिएगा। ये हमारे पास क्या है, एक प्रिज्म है, ठीक, प्रिज्म है। अब इस प्रिज्म में हम क्या कर रहे हैं, मान लीजिए एक श्वेत प्रकाश गुजार रहे हैं। क्या कर रहे हैं, एक श्वेत प्रकाश यहाँ गुजार रहे हैं। तो आप सभी को मालूम है इसमें सात रंगों का विचलन होता है, ठीक है ना। सात रंगें इसमें से निकलती हैं, तो सातों रंगों का रंग अलग-अलग होता है, सभी लोग जानते भी हैं अच्छी तरीके से, ठीक। तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा, सात रंग आपके लिए हो जाएंगे, ठीक। तो समझ में आ रहा है आपको कि नहीं समझ में आ रहा है? अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा आपको, ठीक है ना। तो सात रंग आपको इसमें से निकलेंगे, ठीक। और सबसे ऊपर आपका क्या होगा, बैगनी होता है, और सबसे नीचे आपका क्या होता है, लाल होता है, ठीक। सबसे ऊपर आपका क्या होगा, बैगनी होगा, नीचे क्या होगा, लाल होगा, ठीक है ना। तो ये आपको समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? तो इसमें कह क्या रहा है, हमें निकालना क्या है, वर्ण विक्षेपण क्षमता को निकालना है, ठीक। तो जब सूर्य का श्वेत प्रकाश एक पतले प्रिज्म में से गुजरता है तो बैगनी तथा लाल रंगों के निर्गत किरणों के बीच, जो बैगनी है जो लाल है, ठीक, इनके किरणों के बीच जो उत्पन्न कोणीय विक्षेपण है, ठीक, यानी इनके बीच जो उत्पन्न कोणीय विक्षेपण है N V minus N R, समझ में आ रहा है ना। और क्या कर रहा है, वर्ण विक्षेपण तथा मध्यवर्ती अर्थात पीले रंग की, देखो देखिए पहले नीला आएगा, ठीक, ठीक, हरा आएगा, ठीक, पीला आएगा, तब पीला आएगा, ठीक है ना, और उसके बाद नारंगी आएगा, ठीक। तो इसमें सात का रंग आपको दिखने दिखेंगे। तो जो मध्यवर्ती है क्या हमारा पीला है, तो इसमें कह रहा है मध्यवर्ती अर्थात पीले रंग की किरण के लिए विचलन कोण के अनुपात को, तो अगर हम नीचे नीचे क्या लिखें, पीले रंग के लिए लिखें और इसका जो माइनस कर दें तो यही हमारा क्या होगा, वर्ण विक्षेपण क्षमता होगा। वर्ण विक्षेपण क्या होगा, क्षमता होगा। तो इस बात को समझ में आया आपको कि नहीं समझ में आया? तो वर्ण विक्षेपण क्षमता का फार्मूला क्या हो जाएगा, N V minus N R upon N Y minus one, ठीक। तो ये आपके लिए हो जाएगा, जो कि बेहद इंपॉर्टेंट और बेहद ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। और सभी लोग इस फार्मूले को लिख लीजिएगा क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करना बहुत ही आवश्यक है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि वर्ण विक्षेपण क्षमता क्या होती है, N V minus N R upon N Y minus one, यानी किसी श्वेत, किसी प्रिज्म से अगर कोई श्वेत प्रकाश गुजरती है तो उसमें जो बैगनी रंग है और जो लाल रंग का जो वर्ण विक्षेपण का जो अंतर है और नीचे क्या है अनुपात, यानी पीले रंग के वर्ण विक्षेपण का जो अनुपात होगा वह क्या होगा, वह वर्ण विक्षेपण क्षमता कहते हैं। इसे ग्रीक अक्षर ओमेगा अगर यहाँ पर लिखेंगे तो ओमेगा से क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। इसे किससे प्रदर्शित करते हैं, ओमेगा से प्रदर्शित करते हैं।
तो इस बात को आपको समझ में आया, समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा सभी लोग अच्छी तरीके से इसको भी अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करिएगा, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे और उससे पहले आप सभी लोग क्या करेंगे, वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने मित्रों के पास, अपने, अपने दोस्तों के पास, क्योंकि उनको भी अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कि आखिरकार सर जी पढ़ा क्या रहे हैं, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा। चलिए अब एक हमारे पास दो घटनाएं आ रही हैं प्रकाश से रिलेटेड, ठीक है ना। उन घटनाओं को भी समझते हैं कि वे घटनाएं कौन-कौन सी हैं हमारे पास। पहली घटना तो हमारे पास व्यतिकरण हो जाएगी, दूसरी घटना हमारे पास विवर्तन में अंतर क्या है, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा सभी लोग अच्छी तरीके से इसको हम समझेंगे और एकदम बेहतरीन तरीके से हम आपको समझाएंगे, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा सभी लोग अच्छी तरीके से, ठीक। तो चलिए ध्यान दीजिएगा, व्यतिकरण है, व्यतिकरण क्या कहेंगे, इंटरफेरेंस कहेंगे, विवर्तन को डिफरेस, डिफ्रेक्शन कहेंगे, क्या कहेंगे, डिफ्रेक्शन कहेंगे, ठीक है ना। चलिए पहला देखिए व्यतिकरण में देखेंगे तो यह घटना दो कला संबद्ध स्रोतों से चलने वाले, दो कला संबद्ध स्रोत अभी आपको समझाते हैं, चलने वाले दो पृथक्कृत तरंगाग्रों के बीच अध्यारोपण का परिणाम है। मतलब अगर दो तरंगे आपके पास चल रही हैं तो वो एक दूसरे के कला संबंध है, मतलब जितनी आवृत्ति उसकी है उतनी आवृत्ति इसकी भी है। तो अगर वे चल रही हैं तो पृथक्कृत तरंगाग्रों के बीच, यानी जो पृथक्कृत हमारी जो तरंगाग्र हैं, बीच अध्यारोपण का परिणाम होता है। अध्यारोपण मतलब कि वे एक दूसरे को क्या करती हैं, जोड़ने का कार्य करती हैं, अध्यारोपण का काम करती हैं, ठीक है ना। और यह घटना एक ही तरंगाग्र के विभिन्न बिंदुओं के से चलने वाली द्वितीयक तरंगिकाओं के बीच अध्यारोपण का परिणाम है, ठीक है ना। चलिए अगला, इसमें सभी दीप्त फ्रिंजें एक समान तीव्रता की होती है। हमने आपको बताया इसमें जो सभी जो फ्रिंजें होंगी वो एक समान तीव्रता की होती हैं और इसमें सभी जो दीप्त फ्रिंजें होंगी विभिन्न तीव्रताओं की होती हैं तथा तीव्रता के घटने क्रम में होती हैं। विभिन्न तीव्रताओं की होंगी और तीव्रता के घटते क्रम में होती हैं, ठीक। और इसमें सभी फ्रिंजें समान चौड़ाई की होती हैं, इसमें जो सभी फ्रिंजें होती हैं वो समान चौड़ाई की होती हैं, ठीक। और इसमें सभी फ्रिंजें क्या होती है, समान चौड़ाई की नहीं होती हैं। सभी फ्रिंजें क्या होती हैं, समान चौड़ाई की नहीं होती हैं, ठीक है ना। इसमें निम्निष्ठ प्रायः पूर्णतः अंधकारमय होते हैं। इसमें जो निम्निष्ठ आपके मिलेंगे ना वो पूर्णतया क्या होंगे, अंधकारमय होते हैं। इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा। तो अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके लिए। देखिए सभी प्रश्नों को पढ़ना आपके लिए आवश्यक है, क्योंकि आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप ये नहीं कह सकते कि सर मुझे यह प्रश्न नहीं पढ़ना। आपको सारे प्रश्नों को पढ़ना है और साथ ही साथ आपको याद भी करना है और अच्छी तरीके से सारी चीज़ों को समझना भी है। तो देखिए आयनन ऊर्जा की परिभाषा दीजिए, जो आयनन ऊर्जा क्या होती है उसकी परिभाषा आपको देना है और हाइड्रोजन परमाणु के लिए इसका मान क्या होगा? तो आयनन ऊर्जा की परिभाषा आपको देनी है और हाइड्रोजन परमाणु के लिए इसका मान क्या होगा। तो क्या कह रहा है, यदि किसी परमाणु को निम्नतम अथवा यदि किसी परमाणु को निम्नतम अथवा मूल अवस्था में तेरह दशमलव सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा बाहर से दी जाए, कितना? यदि कोई परमाणु हमारे पास है उसको न्यूनतम अथवा मूल अवस्था में, उसको जब वह मूल अवस्था में स्थित हो तो उसे हम क्या कर दें, तेरह दशमलव सिक्स, कितना, तेरह दशमलव सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा बाहर से दी जाए तो परमाणु की कुल ऊर्जा जो होगी माइनस तेरह दशमलव सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट प्लस तेरह दशमलव सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि जो होगी कितना हो जाएगी, उस समय जीरो हो जाएगी। ठीक, तो हो जाएगी, अर्थात, अर्थात परमाणु आयनित अवस्था में पहुंच जाएगा। जो परमाणु होता है किसमें पहुंच जाएगा, आयनित अवस्था में पहुंच जाएगा। यह बाह्य ऊर्जा ही परमाणु की आयनन ऊर्जा कहलाती है। ठीक, जो बाह्य ऊर्जा आप इसको दे रहे हैं, ठीक, तेरह दशमलव सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यही क्या होगी, इसकी आयनित ऊर्जा अवस्था में पहुंच जाएगा। यही बाह्य ऊर्जा ही परमाणु की आयनन ऊर्जा कहलाती है। हाइड्रोजन परमाणु के लिए इसका मान कितना होता है, तेरह दशमलव सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है। ठीक, तो इस बात को आप नोट कर लीजिए, अच्छी तरीके से लिख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। मादन, मादन के कारण अर्धचालक की चालकता पर पड़ने वाले प्रभाव को समझाइए। मादन का मतलब जिसे आप डोपिंग कहते हैं, अपमिश्रण, ठीक है ना। तो डोपिंग के बारे में समझते हैं, मादन के बारे में समझते हैं, ठीक है ना। शुद्ध अर्धचालकों की वैद्युत चालकता अति अल्प होती है। अगर शुद्ध चालक जैसे जर्मेनियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, फास्फोरस हो गया, इनकी जो शुद्ध अवस्था होगी और इसमें जो इलेक्ट्रॉन का चालन हो गया, होल्स का जो इलेक्ट्रॉनों का जो चालन होता है वो बहुत ही कम होता है, ठीक। परंतु यदि किसी ऐसे पदार्थ की थोड़ी सी मात्रा, मान लीजिए हम कोई ऐसा पदार्थ मिला लें जिसकी थोड़ी सी मात्रा, जिसकी संयोजकता पाँच अथवा तीन हो, क्या हो, जिसकी संयोजकता या पेंटावैलेंट हो या ट्राईवैलेंट हो या त्रिवैलेंट हो, तो शुद्ध जर्मेनियम अथवा सिलिकॉन क्रिस्टल में अपद्रव्य के रूप में मिश्रित अथवा मादित कर दे तो अर्धचालक की चालकता क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। कहने का मतलब यदि हम किसी अर्धचालक में क्या कर दें, अर्धचालक में कोई त्रिसंयोजी या पंच संयोजी, ठीक है ना, कोई त्रिसंयोजी अथवा पंच संयोजी पदार्थ अगर हम मिला देते हैं तो जो उसकी चालकता होती है क्या हो जाती है, वह मेरे प्यारे बच्चा लोग बढ़ जाती है। जब बढ़ जाती है तो उसी को हम क्या कहेंगे, मादन कहेंगे या उसकी अर्धचालक की चालकता बढ़ी हुई कहेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चा लोग, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आगे आपको आगे डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपके लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये भी है और इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये क्वेश्चन बहुत छोटा देखने को है, लेकिन इससे आप कई क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार आया भी है। तो क्या कह रहा है, किसी पतले प्रिज्म से उत्पन्न न्यूनतम विचलन कोण 10 डिग्री है। क्या कह रहा है, मान लीजिए कोई हमारे पास क्या है, पतला प्रिज्म है, इस प्रिज्म से जो उत्पन्न न्यूनतम विचलन कोण है कितना है, 10 डिग्री है। तो प्रिज्म कोण ज्ञात कीजिए। इसमें प्रिज्म कोण को आपको ज्ञात करना है और प्रिज्म को पदार्थ का अपवर्तनांक कितना है, 1.5 है। कितना है अपवर्तनांक, कितना है 1. पहले दिया क्या उसको लिखिए। तो दिया है न्यूनतम विचलन कोण यानी लैम्डा एम बराबर 10 डिग्री और जो अपवर्तनांक दे रखा है एन बराबर 1.5, कितना दे रखा है 1.5 दे रखा है। तो लैम्डा वन बराबर लैम्डा एम बराबर क्या होता है, N minus one into A, क्या होता है एन माइनस वन इंटू ए होता है। तो 10 डिग्री बराबर क्या होगा, 1.5 माइनस वन इंटू ए बराबर 0.5 इंटू ए बराबर 10 डिग्री सेंटीग्रेड। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दस बटे पॉइंट फाइव यानी कि ऊपर जाएगा पॉइंट हटाएंगे सौ हो जाएगा, क्या हो जाएगा बीस पंचे सौ, यानी अतः प्रिज्म कोण का मान 20 डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चा लोग, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए ना, ज़रूर लाइक करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसी लगी, तो ठीक है ना। तो मेरे प्यारे बच्चा लोग, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए, ठीक है ना। जय हिंद, जय भारत।